एक बार की बात है, एक जंगल में बहुत सारे रंगीन शेर रहा करते थे, इन रंगीन शेरों का सरदार एक सफेश शेर था, और इसी जंगल के दूसरी और रंगीन बागों का एक कबिला भी रहता था, इस कबिले का सरदार एक बाग मानो था, इन दोनों कबिलों के बीच रो लड़ाई में बाग के कबीले का नुकसान होता तो कभी रंगीन शेरों के कबीलों का नुकसान होता था। एक दिन रंगीन शेरों के कबीलों के सरदार सफेश शेर ने रंगीन बागों के सरदार बागमानों को एक खास मिटिंग के लिए बुलाया और उससे कहा सुनो बाग मानाओ, रोजाना हम दोनों कबीले किसी न किसी बात पर लड़ते रहते हैं और इस लड़ाई में हम दोनों कबीलों का भारी नुकसान होता है आगर हमें रहना तो इसी जंगल में ही है ना, क्यों न हम एक समझोता कर लेते हैं साफेश शेर कैसा समझोता, बताओ मुझे तो सुनो, हम ये जंगल को दो हिस्से में बाट लेते हैं एक हिस्सा तुम्हारे कबीले का होगा और दूसरा हमारे कबीले का बोलो क्या तुम इस बास ते सहमेद हो हाँ ठीक है साफेश शेर, मैं सहमेद हूँ तब इन दोनो कबीलो के जानवर अपने अपने हिस्से में रहने लगे फिर एक दिन इस जंगल में कहीं से एक बहुत ही खतरनाक डाइनसोर आ जाता है और वे रंगीन शेरों के कबीलों पर पहुंचता है और वहाँ पर बहुत सारे रंगीन शेर देखता है अरे वहाँ इतने सारे रंगीन शेर आज तो मज़ा आ जाएगा जब मैं इन सब को अपना भोजन बनाऊंगा तब ये डाइनसोर इन रंगीन शेरों पर हमला कर देता है और रंगीन शेरों को पकड़ कर खा लेता है तब कुछ रंगीन शेर दोड़कर अपने सरदार सफेश शेर के पास पहुंचे उन में से एक शेर बोला महराज महराज हमारे कभील में एक बहुती घतनाक डाइनसोर आ गया है और उसने कुछ रंगीन शेरों को खाना शूर कर दिया कुछ करो महराज अच्छा तो ये बात है तो सुनो दोस्तो माना की हम बहुत ताकतवर हैं लेकि उस डाइनसोर का मकाबला करने के लिए हमें और ताकत चाहिए होगी और वे बाग मानों के कभीले से ही मिलेगी मुझे बाग मानों से इस बारे में बात करनी होगी तब सफेज शेर बाग मानों के पास पहुँचा और बोला ए बाग मानों सफेज शेर की मदद करने के लिए साफ इंकार कर देता है सफेज शेर हमें तुम्हारी समस्चा से कोई लेना देना नहीं है ये मुसीबत तुम्हारे कभीले पर आई है मेरे कभीले पर नहीं इसलिए इस समस्चा से तुम ही निम्टो अगले दिन में डाइनसोर बाग मानों के कभीले में पहुँच जाता है और वहाँ पर बहुत सारे रंगीन बाग को देखता है अरे वाह इस जंगल में तो रंगीन बाग भी रहते हैं और वो भी बहुत सारे चलो इनका भी शिकार करता हूँ तब वे डैनसौर रंगीन बागों पर हमला कर देता है और उन्हें खाने लगता है जब बाग के कबीले के सरदार बाग मानो को ये बात पता चली कि वे डैनसौर हमारे कबीले में आ गया है और उसने रंगीन बागों को खाना शुरू कर दिया है तो वे बहुत दुखी होता है मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी मुझे रंगीन शेरों के कबीले के सरदार सफेज शेर की बात मान लेनी चाहिए थी अब मुझे उनके पास जाना ही होगा तब वे बाग मानो रंगीन शेरों के सरदार सफेज शेर के पास पहुचा और बोला सफेज शेर मुझे माफ कर दो मैंने तुम्हारी बात ना मानकर बहुत बड़ी कल्टी की है उस डैनसोर ने हमारे कबीले पर हमला कर दिया है अब हमें मिलकर उस डैनसोर को सबक सिखाना होगा कोई बात नहीं बाग मानो देर से ही सही लेकिन तुम्हें ये बात समझ आ गई है कि एक जुड़ता में ही ताकत है चलो चलते हैं उस डाइनसोर को खत्म करते हैं तब दोनों कभीलों के रंगीन बाग और शेरों ने मिलकर उस दुष्ट डाइनसोर को जान से मानने की एक योजना बनाई इस योजना के अनुसार एक शेर उस डाइनसोर के पास से गुजरता है जैसे ही वे डाइनसोर उस शेर पर हमला करने के लिए दोड़ता है तब सभी बाग और शेरों ने एक साथ मिलकर उस डैनसौर पर जोड़दार से हमला कर दिया और उसे मार मार कर नीचे गिरा दिया और उसे नोच नोच कर खाने लगे और इस तरह से सबी ने एक जुटता के साथ इस डैनसौर का खात्मा कर दिया है तो देखा दोस्तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि एक जुटता ही सबसे बड़ी ताकत होती है इसलिए हम सबको एक जुट होकर सभी समय से का समधान करना चाहिए तो कहानी पसंदा इस वीडियो को लाइक करें और ऐसी इंट्रेस्टिड कहनीों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू